सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेंडिंग न्यूज चैनल को और बेल के बटन को दबाईए और आने वाले इंटिस्टिंग न्यूज के मज़े पाईए केंद्र सरकार ने आधार कार्ड को मुबाइल सिम कार्ड से जोडने की समय सीमा तै कर दी है फरवरी 2018 तक अगर सिम कार्ड आधार के साथ वेरिफाई नहीं हुए तो उन्हें डियक्टिवेट कर दिया जाएगा अब सभी सिम कार्ड का आधार के साथ लिंग कराना जरूरी हो गया है इस साल फरवरी में सुप्रीम कोर्ट ने केंद सरकार को आदेश दिया था कि वहे एक साल के अंदर सभी मुबाइल टेलिफोन उपहोकताओं की पहचान करें इसके लिए कोर्ट ने कहा था कि उपहोकताओं के सत्यापन के लिए के लिए सिम कार्ड को उनके आधार से लिंग कर दिया जाए सुप्रीम कोर्ट ने फरवरी 2017 में ये आदेश लोखमीती फाउंडेशन इंजियो द्वारा दायर एक जन्हिती आचिका पर सुनवाई के दौरान दिया था बता दे की सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान सीजे आई खेहर ने कहा था कि मुबाइल सिम कार्ड रखने वालों की पहचान होना जरूरी है ऐसा ना होने पर यह धोखा धड़ी से रुप्य निकालने के काम में इस्तेमाल हो सकता है डेली ट्रेंडिंग म्यूस की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसे ही लेटिस्ट और इंट्रेस्टिंग म्यूस के लिए